अज क्या है अध़रिक्ट्र स्पेस्वारी सीरीज में एक इंपोर्टेंट रिजल्ट पर बात करेंगे जो लास्ट ट्रा रास्ट में में बता है है और यह आगे जो सब्सक्राइट रिजल्ट हैаюсь कि यह पुनुत क्रेuff कि इजर हमारा वही वेक्टर सब से हैं कि दोसाम इस्पेस लेंगे उन एक तरफ हम ली नियर अ गरिंगे दोसे पीस है इसका प्रूफ देखेंगे और इसी तरह इसे हम जो यह प्रूफ करेंगे इस तरह से हम किसी भी एक्जामपल को भी सोल्व कर सकते हैं साथ साथ वेक्टर स्पेस का तो पूरा है तो रिजर्फ लिखते हैं सबसे पहले दो सब स्पेस लेते हैं लेट यू एंड डव्यू आर तू सब स्पेस तू सब स्पेस अफ वी ओवर एफ वी ओवर एफ क्या है हमारा एक वेक्टर स्पेस है वी ओवर एफ हमारा एक वेक्टर स्पेस है तो यह रिजर्ट हमें बताता है देन नमबर वन अभी तक हमने पढ़ा था यूनियन यूनियन के बारे में पढ़ा था कि यूनियन हमारा सब स्पेस नहीं होता है कब होता है जब एक दूसरे में contain हो और linear sum के बारे में पढ़ते हैं कि first result u plus w first result कहता है दोरों sub spaces का linear sum over f एक sub space होता है क्या होता है also a sub space of v over f is also a sub space of v over f पहला हम यह प्रूब करेंगी कि दो जो sub space हैं इनका linear sum नहीं हमारा कैसा होता है सब space होता है दूसरा दूसरी इसकी condition है हम linear sum और इसमें result को रखेंगे कि u plus w जो linear sum है u और w का linear sum है वो है linear span of u union w कि यू और w के linear union का जो set है उसका linear response u plus w हमारा पूरा generate हो जाता है उसके बरावर और यह जो result है इसकी help से हम questions बड़ी इसे लिए करेंगे हमें कई बार question में दिया होगा dimension दिया होती है u की w की u union w मतलब दो सब space दिया होता है हमकी dimension उनका basis दिया होता है फिर हमसे कहा जाता है कि u इन दोलों के union की dimension basis लिका ले और plus का linear सरूंका निका ले तो पर हमारा यह यू जाता है इस तरह से काफी example होते हैं हम इसका पहले proof देखते हैं कि example कभी और करेंगे प्रोफ सबसे पहले यू और डब्लू दो सब इस्पेस लिए हैं सब इस्पेस या वेक्टर इस्पेस हम बहुत बार proof कर चुके हैं तो हम क्या करेंगे उसी थोड़ी पर चलेंगे कैसे जीरो इसमें है या नहीं है एक प्लेट यह थोड़ी दिर लाइट ऐसे ही होगी तो आप देख लेना तो हम क्या करते हैं सबसे पहले जीरो चेक करते हैं जीरो इसमें है या नहीं है फिर हम चेक करते हैं दो एलिमेंट्स लेते हैं हमारे जिसे सब स्पेस सुन करना होता है इस सेट से दो एलिमेंट्स लेते हैं उन दोनों एलिमेंट्स का सम हमारे वेक्टर स्पेस में है या नहीं है फिर हम चेक करते हैं कि एक element इधर से लेंगे एक इधर से फिल्ड से एक इससे तो A into U जो हम ले रहे थे वो इसमें set में है या नहीं है फिर हम यदि तीनों condition फुल्फिल होती है तो हम उसे vector space यहां पर यह सबस्पेस के लिए बात करना है सबस्पेस हो जाता है खुद में एक vector space बने जाता है तो इसे प्रूफ करते हैं सबसे पहले यह first वाला प्रूफ करेंगे हम सबस्पेस प्रूफ करने वाला तो सबस्पेस के लिए तीन condition जीरो वाली देखिए यू और डबलू जब हमारे सबस्पेस है तो इतना तो आप मानते हैं जीरो है वो यू में होगा साथ के साथ जो जीरो है वो डबलू में भी होगा तो हम क्या कहेंगे जो जीरो है capital zero जिसे हम यू प्लस डबलू गा जीरो प्लस जीरो जीरो यह ह हमारा ब्लों कर जाएगा यू प्लस डबलू में आप जानते हैं linear sum में कैसे element होंगे first element u से second element w से आता है तो यह जीरो इस पर हो गया first condition हमारे हो गई second condition second condition है हम दो element लेते हैं यू प्लस डबलू में कैसा एक element मैंने लिया यू यू यूवन प्लस यूटू एक element लिया डबल्यू डबल्यूवन प्लस डबल्यूटू उसी तरह से यह first वाले element हमारे यू के है second वाले element डबलू के कि हम यू प्लस यह दो जो दोनों element है यह ब्लों क्या कर रहे हैं यू प्लस डबलू में तो first element यू का है and second element हमारा डबलू का है यह capital है जो सभी space वाले हमने दिखाए हैं यह element वाले smalls हो किये हैं ताकि आपको confusion ना हो अब हमें यू प्लस डबलू के किसमें दिखाना है इसमें तो हमारे second condition भी fulfill हो जाएगी कैसे दिखाएंगे करके देखते हैं यू यू प्लस डबलू बराबर यू वन प्लस यू टू प्लस डबलू बन प्लस डबलू डबलू तू इसे थोड़ा सा रियार्रेंज करते हैं कैसे किया जो first वाले element है उन्हें एक साथ लिखा यानि कि जो यू के element है उन्हें एक साथ लिका, दूसरा जो W2 के alement है, उन्हें एक साथ लिका, इसका मनलब ये वाला alement, जब ये दो alement, दोणो alement u के हैं, uack, sub-space है, तो य Caleb U में जाएगा, ये दोनो alement u 2 और W2 W के हैं, और डव्लू सबी स्पेस है तो U2 प्लस व तो डव्लू में जाएगा और पहला element NG ug का है दूसरा element W का है तो on V q पूरा क पूरा फूर यू ब्लस W में गया तो हमारी कंडिशन होलगे दो QUEE 2 का सम इसमें दी No कंडिशन हमारी complete हुई अब बात करते हैं Lots ride and थर्ड गर्भीशन, एक element लेते हैं, यू, यू1 प्लस यू2, ठीक है, किसे लिया, यू प्लस डब्लू से, u plus w से एक element लिया हमने u1 plus u2 first element u का है second element w का है एक element a है वो मैंने f से लिया अब हमें check करना है a into u इसमें आता है या नहीं आता है हम ग्या करेंगे a into u बराबर a into u के साथ इसके साथ करेंगे a into u1 plus a into u2 अब देखिए a तो field का है u1 u का है और u कैसा है हमारा vector space यह sub space है तो यह u में जाएगा इसी तरह यह w में जाएगा पहरा element u में जा रहा है दूसरा w में जा रहा है तो हम इसे कह देंगे यह हमारा u plus w में जा रहा है तीनों condition fulfill होई इसका मतलब जो हमारा u plus w है वो sub space है v over f का क्या है sub space बन गया u plus w x sub space बन गया पहरा result हमारा proof हो गया बात करेंगे second result की अब आप लिए थोड़ा set theory पढ़ा है दो set है यह भी एक set ही बनेगा vector space है वो एक set तो है यह ना खुद में और यह linear span वाला भी एक set बनेगा दो sets को बराबर दिखाने के लिए दो sets को हमें बराबर दिखाना है कैसे करेंगे एक element इधर से लेके चलेंगे इसमें दिखा देंगे यह इसका sub space हो गया दूसरा इसे एक दूब बारे हम एक element लेके चलेंगे इसमें इसमें सो करेंगे कि इसमें है U plus W में यह इसका sub set हो जाएगा जब दो set एक दूसरे के sub set है इसका मतलब दोनों set से क्या करेंगे दोनों set हमारे से तो second में यह करने वाले हैं और यह result important है आपको हमेशा याद रखना है commit to memory result है important है याद रखने वाला है important result है questions में theoretical questions में भी इसके साथ साथ जो हमारे applied कि मतलब questions on करने वाले question है उनमें भी result काफी use आता है इसकी जो theory है यह proof मैंने इसलिए बताया था कि आप यदी कभी attack जाओ किसी में सभी space वगेरा proof करने में तो थोड़ा याद रहे वही ऐसे-ईसे करते थे तो आप mind में सोचो दो-तिन line में proof आ जाता है किसी कभी और यह वाला भी important है इसका बताती हूं आपको proof और इसी तरह से आप थोड़ा सोच भी बाएंगे कि किस तरह element एक sets से, इन sets में एक दूसरी में किस तरह elements जाते हैं हम में कोई question मिला तो हम किस तरह से हम सोचेंगे कि कभ union करना है कभ sum करना है यह सारे चीजे भी तो second का proof करते हैं लिखिए आप यहाँ तक मैंने माल लिया है एक small u element है वो capital u जो हमारा sub space है उसका element है u plus 0 बदाव जीरो मैंने माल लिया डबलू का है तो u plus 0 को u plus w में हो दिखा सकते हैं ऐसे linear sum में के यह होता है पहला element पहले से दूसरा दूसरे से u मैंने लिया था u से और 0 ले लिया हमने w से हो गया मारा काम ठीक है तो इसका मतलब यह किसके बरावर हो गया u plus 0u u है वो ब्लॉण कर गया u plus w में u है वो ब्लॉण कर गया u plus w में इसी तरह हम क्या करते हैं हमने एक w लिया किसमे w में तो हम 0 plus w होगा वो ब्लॉण कर जाएगा u plus w में और जो w होगा हमारा वो ब्लॉण कर जाएगा u plus w में यहां तक कोई दिक्कत नहीं है अपने गो यू ओल्ड ब्लू दोरो इसमें आ गए प्लॉंग कर गए यहां तक तो होगया यानि कि देखो एक element मैंने यू से लिया था वह element यू मैंने यू प्लस डब्लू में दिखाया तो इसका मतलब जो यह है यह हमारा सबसेट है सबसेट होगया यू प्लस डब्लू का इसी तरह W को मैंने W में लिया था और W को U plus W में दिखाया तो यहां से यह implies कर जाएगा कि जो W सबस्पेस है वो सबसेट है U plus W का ठीक है दोनों सबस्पेस दोनों इसके अंदर आ रहे हैं तो यूनियन में क्या होता है जब हम U plus W का यूनियन करते हैं क्या कि यूनियन्ट वू सबसेट होगा यू प्लस का कि भाई नगने इसमें प्रेंट क करने पर तो इन दोनों के एलिमेंट सर्वा को सबस्पेस है यह इसका सबसेट हो गया मैंने आपको लास्ट जब रिजल्ट कर आए था लीनियर सम्वारी क्लास में रिजल्ट तो वहां बताया था किस तरह से वहां आप जाके देखेंगे कि कि किसी सट कोई सट किसी का है लीनियर सम्व का लीनियर सम्व क्या है सबसेट है इसका जो लीनियर स्पान होगा लीनियर स्पान यू ये डवल्यू यह भी सबसेट हो गया यू प्लस डवल्यू का कैसे लीनियर स्पान में लीनियर कॉमिनिशन्स लेते हैं और यहापे भी लीनियर कॉमिनिशन्स पे बात करते हैं इसको अच स्पेस की जो प्लेइलिस्ट है उसमें है उससी लास लास तो यह हमारी हो गई एक्वेशन नमर बन यानि कि मैंने इसको इसका सबस्पेस दिखा दिया अब मुझे यू प्लस डबलू का लिने यू प्लस डबलू में अब यू प्लस डबलू को दिखाना है तो एक एलिमेंट होगा मेरा यू प्लस डबलू में अगेन लेट करेंगे यू एक कोई यू एलिमेंट है मैं वह ले लिए मैने यू प्लस डबलू में ठीक है यू को अब इसमें है तो यू वन प्लस डबलू बन की फॉंम में लिख दिया यू प्लस डबू के सारे element इसारे से हैं एक यू बन में एक डबलू hanya दूसरा इसारे से है membrane Crane कि कर रहा है यू बलस डबलू में इतना आप समझ गए होंगे U1 U में है W1 W में है अब इसके आगे हम क्या करेंगे U1 और W1 अब जब U1 हमारा U में है W1 हमारा W में है तो आप जाजते हैं U1 जैसे यहां किया था कोई भी एक element U और W में थे वो इसके union में यहां तो linear sum पे बात की थी तो linear sum पे बात करके हम union में भी आ गए थे भई कोई दो element है जैसे हमने यहां किया कोई दो elements है एक set में है एक दूसरे set में है तो दोनो elements उनके दोनो set के union में भी होंगे तो क्या होगा U1 और जो W1 है वो कहां बिलोंग कर जाएंगे हमारे U union W में यहां तर समझ में आएगा क्योंकि U1 है वो U का element है W1 है वो W का element है दोनों के union में केवल U और W के element आने वाले हैं तो U1 और W1 हमारा इन दोनों के union में बिलोंग कर गया इन दोलों के union में belong कर गया और जब इनका हम linear response बनाएंगे तो हम वाल्यू लेते हैं को हम क्या करते हैं यूवन लीनर कोमिलेशन मनाते हैं यूवन प्लस ब्यू टू यह ब्रोंग कर जाएगा linear span of यू यूनियन डब्ल्यू यह इसमें ब्रोंग कर गया यह क्या है यह element हमारा U1 प्लस W1 और U1 प्लस W1 क्या है U तो यहां से हमारा implies कर गया कि U जो मैंने element लिया था यह ब्लों कर रहा है linear response of U union W में element U कहां लेके चलेते U प्लस W में कहां दिखा गया linear response में तो इसका मतलब क्या हो गया कि U प्लस W is subset of linear response of U union W यह equation number आगई 2 सुरू से देख लेजिया यह आपको समझ आई गया होगा सबसे पहले एक element था U में लिया U प्लस W करके U प्लस W में लिख दिया U किस में आए तो यह U U प्लस W में इसका मतलब जो यह U सेट में हमें एक element लेके चले वो यू प्लस W में दिखाया तो यू इसका सबसेट होगए इसी तरह डब्लु को सबसेट होगया सेम प्लसेस है ना U प्लस W U अब दोनों सेट हैं दोनों की जो एली दोनों सट किसी एक सेट के सबसेट हैं तो दोनों का union भी हिंका सब्सेट होगा और linear span phase का subset हो जाएगा यह मैं आपको बता रहे हैं तो हमारा पहले एक काम complete हुआ एक को हम इस वाले को हमने इसका subset दिखा दिया दूसरा अब मुझे plus वाले को दिखाना है subset तो मैंने एक element लिए plus में उसे u plus w में रखा अब u plus w है तो u इसे दो terms इस तरह आएंगी जीएक उमें होगा यकव में होगा तो गया होगा दो एक element, een w में है दो इससे बंग में यह चो आधी हसओ एक दीखा दिखा दिया इसका मतलब यह रिजल्ट हमारा क्रू हो गया दो सेट है एक दूसरे के सबसेट है तो वो कैसे हो जाएंगे एक दूसरे के सबसेट है तो वो हो जाएंगे हमारे सेम सेट हो जाएंगे तो आज यही रिजल्ट ही करते हैं आप रिजल्ट को अच्छे से क्लियर कर लेना अच्छे से समझ लेना है ना ओके थेंक्यू